Hello friends, welcome to study with smartness. I hope कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। तो दोस्तों इसी आशा के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज हम इस वीडियो में सामान्य ज्ञान General knowledge के टॉप 33 क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि बहुत सारे एग्जाम्स में आपके रिपीटेड हुए हैं और आगे आने वाले एग्जाम्स में भी बहुत ही चांसेस हैं कि आपके एग्जाम्स में इन्हीं क्वेश्चंस को आप देखेंगे। ठीक है, तो दोस्तों आपको सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखना है और पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है, जिससे कि आपको सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में याद हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहेगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के प्राचीन नगर कहाँ स्थित हैं? दोस्तों आपको सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको पिक करना है और लास्ट में कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर शेयर भी करना है। ठीक है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपके पास, भारत में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में या फिर तिब्बत में। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है दोस्तों, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के जो प्राचीन नगर हैं वह ऑप्शन नंबर बी पाकिस्तान में है। ठीक है, कहाँ पे है? पाकिस्तान में। आपको याद रखना है मोहनजोदड़ो और हड़प्पा पाकिस्तान में स्थित हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिंधु सभ्यता से प्राप्त मुहरें निम्नलिखित में से किससे बनी थी? दोस्तों सिंधु सभ्यता से प्राप्त मुहरें निम्नलिखित में से किससे बनी थी? तो ऑप्शन है ए लाजवर्त, बी कांस्य, सी रजत और डी स्टेटाइट। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों, जो कि है स्टेटाइट। दोस्तों सिंधु सभ्यता से जो प्राप्त मुहरें हैं वह स्टेट स्टेटाइट की बनी हुई है। ठीक है, तो आपको नाम याद रखना है, एग्जाम्स में यह पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वेद गद्य एवं पद्य में रचित है? दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा वेद गद्य एवं पद्य में रचित है? तो ऑप्शन आपके पास ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद या फिर अथर्ववेद। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों जो यजुर्वेद है वह ही वह वेद ही गद्य एवं पद्य में रचित है। तो आपको नाम याद रखना है और ये एग्जाम में बहुत ही बारी पूछा जा चुका है, तो इसको आप एक बार अच्छे से बिल्कुल कंफर्म करके याद रख लीजिएगा कि जो गद्य एवं पद्य से रचित है वह यजुर्वेद है। और ऋग्वेद दोस्तों प्राचीन, सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है और सबसे आधुनिक वेद है जो वह अथर्ववेद है। सामवेद को भारतीय संगीत का जनक माना जाता है। तो आपको ये सारे फैक्ट्स याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट है, ऋग्वैदिक कालीन आर्यों के युद्ध के देवता कौन थे? दोस्तों ऋग्वैदिक कालीन आर्यों के युद्ध के देवता कौन थे? तो ऑप्शन आपके पास हैं ए मंगल, बी इंद्र, सी रुद्र और डी शिव। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, जो कि है आपका इंद्र। दोस्तों आपको सभी के आंसर आपको पिक करने हैं और लास्ट में कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर शेयर भी करना है, ठीक है। तो ऋग्वैदिक कालीन आर्यों के जो युद्ध के देवता थे वह इंद्र हैं, इंद्र, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है, महावीर स्वामी को किस स्थान पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? दोस्तों महावीर स्वामी को किस स्थान पर ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो ऑप्शन आपके पास ऋजुपालिका नदी के तट पर, पुनपुन नदी के तट पर, गंगा नदी के तट पर या फिर कोसी नदी के तट पर। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है ऋजुपालिका, ऋजुपालिका नदी के तट पर। दोस्तों महावीर स्वामी को ऋजुपालिका नदी के तट पर ही ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे, ठीक है, और इन्होंने ही जैन धर्म को बहुत ख्याति प्राप्त करवाई थी। उन्होंने एक ब्रह्मचर्य को भी उसमें जोड़ा था, ठीक है। तो आपको याद रखना है इनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी ऋजुपालिका नदी के तट पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अशोक के अभिलेखों को पढ़ने का प्रथम श्रेय किसको प्राप्त है? दोस्तों अशोक के अभिलेखों को पढ़ने का प्रथम श्रेय किसको प्राप्त है? ऑप्शन आपके पास बिल्किंस को, विलियम जोन्स को, जेम्स विलियम को या फिर जेम्स प्रिंसेप को। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, जो कि है जेम्स प्रिंसेप। दोस्तों जेम्स प्रिंसेप को ही अशोक के अभिलेखों को पढ़ने का प्रथम श्रेय दिया जाता है, क्योंकि सबसे पहले इन्होंने ही अशोक के अभिलेख को पढ़ा था। नेक्स्ट देखते हैं, किसने भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के को चलाया था? किसने भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के को चलाया था? ऑप्शन है कुषाण, मौर्य, हिंद यवन या फिर गुप्त। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों हिंद यवन शासकों ने ही सबसे पहले भारत में स्वर्ण सिक्के चलाए थे, तो आपको नाम याद रखना है हिंद यवन शासक, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, गुप्त काल में प्रमुख गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री कौन थे? गुप्त काल में प्रमुख गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री कौन थे? ऑप्शन है बराहमिहिर, आर्यभट्ट, रामानुजाचार्य, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर बी, जो कि है आर्यभट्ट। दोस्तों गुप्त काल के टाइम पर प्रमुख गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री आर्यभट्ट थे, ठीक है। आर्यभट्ट ने ही शून्य की खोज की है, नाम याद रखना आपको आर्यभट्ट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, किस शासक ने दरबार में सर्वाधिक हिंदू पदाधिकारी थे? मतलब किस शासक के दरबार में सर्वाधिक हिंदू पदाधिकारी थे? ऑप्शन है अकबर, शाहजहां, जहांगीर, औरंगजेब। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों औरंगजेब के टाइम पर ही उसके दरबार में सबसे ज़्यादा हिंदू पदाधिकारी का मतलब दोस्तों उसके में जितने भी कर्मचारी वर्कर्स थे वह अधिकतर हिंदू थे, ठीक है, बाकियों की तुलना में। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं। किस शासक ने सिंचाई कर लगाया था? दोस्तों किस शासक ने सिंचाई कर लगाया था? तो ऑप्शन है मोहम्मद तुगलक, फिरोज तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर लोदी। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी फिरोज तुगलक। दोस्तों फिरोज तुगलक ने ही सर्वप्रथम सिंचाई कर लगाया था, ठीक है, तो नाम याद रखना है फिरोज तुगलक। नेक्स्ट देखते हैं, कबीर की मृत्यु किस स्थान पर हुई? दोस्तों कबीर की मृत्यु किस स्थान पर हुई? तो ऑप्शन आपके पास A Prayag, B Kashi, C Maghar और डी मथुरा। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, जो कि है मगहर। कबीर की मृत्यु मगहर में हुई थी, ठीक है, तो नाम याद रखना आपको जगह, क्योंकि जगह के नाम पूछा जाता है। मगहर में हुई थी कबीर की मृत्यु। नेक्स्ट देखते हैं, अंग्रेजों ने सर्वप्रथम अपना व्यापारिक कारखाना कहाँ लगाया था? अंग्रेजों ने सर्वप्रथम अपना व्यापारिक कारखाना कहाँ लगाया था? तो ऑप्शन है सूरत में, हुगली में, मुंबई में या फिर बेंगलोर में। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है सूरत में। दोस्तों अंग्रेजों ने सर्वप्रथम अपना व्यापारिक कारखाना सूरत में ही लगाया था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो ऑप्शन है बदरुद्दीन तैयब जी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सर सैयद अहमद खान या फिर मोहम्मद जिन्ना। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, जो कि है बदरुद्दीन तैयब जी। दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे वह बदरुद्दीन तैयब जी थे, ठीक है, नाम याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है लाला लाजपत राय, एम एन जोशी, स्वामी सदानंद, बाल गंगाधर तिलक। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है option number A Lala Lajpat Rai. तो नाम याद रखना आपको, ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के प्रथम अध्यक्ष थे लाला लाजपत राय। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में सर्वप्रथम टेलीग्राफ व्यवस्था कब प्रारंभ हुई थी? दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम टेलीग्राफ व्यवस्था कब प्रारंभ हुई? तो ऑप्शन है 1850 में, अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ चौवन में और अठारह सौ छप्पन में। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी है, जो कि है अठारह सौ तिरपन में। दोस्तों अठारह सौ तिरपन में ही सर्वप्रथम टेलीग्राफ व्यवस्था की शुरुआत हुई थी, ठीक है। और दोस्तों अठारह सौ तिरपन में ही भारत में सबसे पहले ट्रेन चली थी, जो कि मुंबई से थाने चली थी, ठीक है। तो नाम याद रखना आपको, अठारह सौ तिरपन में भी सर्वप्रथम टेलीग्राफ व्यवस्था भी शुरू हुई थी और सबसे पहले ट्रेन भी चली थी। नेक्स्ट देखते हैं, असहयोग आंदोलन वापस कब लिया गया था? दोस्तों असहयोग आंदोलन वापस कब लिया गया था? तो ऑप्शन है रोलेट एक्ट के बाद, प्रथम विश्व युद्ध के बाद, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद या फिर चौरी चौरा घटना के बाद। तो दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है, चौरी चौरा घटना के बाद असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया गया था। दोस्तों इस घटना में एक पुलिस थाने को जला दिया गया था, जिससे नाखुश होकर महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, क्रिप्स मिशन को किसने उत्तर तिथि चेक की संज्ञा दी थी? दोस्तों क्रिप्स मिशन को किसने उत्तर तिथि चेक की संज्ञा दी थी? तो ऑप्शन है महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद या फिर मोतीलाल नेहरू। तो इसमें जो आपका राइट आंसर दोस्तों वह है option number A, Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ने ही क्रिप्स मिशन को उत्तर तिथि चेक की संज्ञा दी थी। नेक्स्ट देखते हैं, थियोसोफिकल सोसाइटी। दोस्तों थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय कहाँ है? तो ऑप्शन है अडियार में, सैन फ्रांसिस्को में, न्यूयॉर्क में या फिर जिनेवा में। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है थियोसोफिकल सोसाइटी का जो अंतर्राष्ट्रीय हेडक्वार्टर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए अडियार में है, ठीक है। तो नाम याद रखना आपको, अडियार में है थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय। नेक्स्ट देखते हैं, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की? दोस्तों सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन है गोपाल कृष्ण गोखले, महादेव गोविंद रानाडे, ज्योतिबा फुले या फिर गोपाल हरि देशमुख। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, ज्योतिबा फुले। दोस्तों ज्योतिबा फुले ने ही सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। तो आपको याद रखना है, ये एग्जाम में पूछा गया कई बार क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखते हैं, तैमूर ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? दोस्तों तैमूर ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? तो ऑप्शन है बलबन, इल्तुतमिश, फिरोज शाह तुगलक, नसरुद्दीन महमूद शाह तुगलक। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, नसरुद्दीन महमूद शाह तुगलक। उसी के टाइम पर ही तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया था और इसको हराकर अपना जो सेनापति था खिज्र खान उसको नियुक्त कर गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समुद्रगुप्त ने अपने दक्षिण अभियान में किस बेंगी शासक को हराया था? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। समुद्रगुप्त ने अपने दक्षिण अभियान में किस बेंगी शासक को हराया था? ऑप्शन है नंदी वर्मन, हस्ती वर्मन, देव वर्मन या फिर नीरू वर्मन। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, हस्ती वर्मन। दोस्तों समुद्रगुप्त ने दक्षिण अभियान में हस्ती वर्मन को हराया था। आपको नाम याद रखना है क्योंकि यह एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। भारत का बड़ा शहर कौन सा है? दोस्तों भारत का बड़ा शहर कौन सा है? तो ऑप्शन है मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, मद्रास। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, कोलकाता। दोस्तों कोलकाता इन सबसे बड़ा है। ठीक है, तो नाम याद रखना आपको, भारत का बड़ा शहर है कोलकाता। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में कुल कितने राज्य हैं? दोस्तों भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो ऑप्शन है 28, 29, 36, 15। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है। भारत में 28 राज्य व 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? दोस्तों भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? तो ऑप्शन है चार मीनार, कुतुब मीनार, झूलता मीनार, शहीद मीनार। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों जो आपका राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर कुतुब मीनार। दोस्तों option number B Qutub Minar is the right answer. Bharat की सबसे ऊंची मीनार है वह कुतुब मीनार है। नेक्स्ट देखते हैं, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली, दोस्तों एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो ऑप्शन है कमलजीत संधू, सुचेता कृपलानी, रजिया बेगम या फिर बछेंद्री पाल। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला option number A Kamaljeet Sandhu है। ठीक है, नाम याद रखना आपको, कमलजीत संधू एशियाई खेलों में प्रथम स्वर्ण पदक विजेता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दुनिया की सबसे ऊंची चोटियों में शामिल अंटार्कटिका की विंसन मैसिफ में किसने तिरंगा फहराया? दोस्तों दुनिया की सबसे ऊंची चोटियों में शामिल अंटार्कटिका की विंसन मैसिफ में किसने तिरंगा फहराया? तो ऑप्शन आपके पास बछेंद्री पाल, सुचेता कृपलानी, अरुणिमा सिन्हा, रजिया सुल्तान। तो दोस्तों इसमें जो आपकी राइट आंसर है option number C Arunima Sinha. दोस्तों अरुणिमा सिन्हा ने ही अंटार्कटिका विंसन मैसिफ में तिरंगा फहराया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? तो ऑप्शन है डॉक्टर मनमोहन सिंह, विश्वनाथ प्रताप सिंह, चंद्रशेखर सिंह या फिर नरसिम्हा राव। तो इसमें जो आपका राइट आंसर दोस्तों, भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री थे option number A doctor Manmohan Singh. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज का, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? ऑप्शन है ताकत और साहस, शांति और सत्य, विकास और उर्वरता या डी अन्य। तो इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों, जो कि है ताकत और साहस। राष्ट्रीय ध्वज जो तिरंगा है हमारा, वह उसका जो ऊपरी वाली पट्टी थी सबसे केसरिया रंग की, वह ताकत और साहस को रिप्रेजेंट करती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में कितनी तीलियां होती हैं? दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में कितनी तीलियां होती हैं तो आपको बताना है। ऑप्शन आपके पास बाईस, बारह, चौबीस या फिर पच्चीस। तो दोस्तों इसमें जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी चौबीस। दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में चौबीस तीलियां होती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रीय गान क्या है? दोस्तों भारत का राष्ट्रीय गान क्या है? तो ऑप्शन है वंदे मातरम, जनगण मन, सारे जहां से अच्छा या फिर ए और बी दोनों। तो इसमें जो आपका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है जनगण मन। भारत का राष्ट्रीय गान है जनगण मन और राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? दोस्तों भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो ऑप्शन है शतरंज, कबड्डी, फुटबॉल या हॉकी। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है हॉकी। दोस्तों भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है और साथ ही पाकिस्तान का भी राष्ट्रीय खेल हॉकी ही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में सबसे अधिक सौर ऊर्जा उत्पन्न होती है। दोस्तों किस राज्य में होती है आपको बताना है कि भारत में सबसे अधिक सौर ऊर्जा उत्पन्न कहाँ होती है। ऑप्शन है राजस्थान, गुजरात, केरल या तमिलनाडु। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर है option number option number A दोस्तों राजस्थान। भारत में सबसे अधिक सौर ऊर्जा उत्पन्न राजस्थान में ही होती है। तो नाम याद रखना आपको राजस्थान। नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय सिनेमा के जनक कौन थे? दोस्तों भारतीय सिनेमा के जनक कौन थे? तो आपको बताना है और आपके पास ऑप्शन है देविका रानी, Dada Saheb Phalke, Lumiere brothers या फिर डी अन्य। दोस्तों भारतीय सिनेमा के जनक थे जो आपके, उनका नाम है option number B Dada Saheb Phalke, ठीक है। इन्हीं की याद में दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर से दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत हुई है और इन्होंने ही भारतीय सिनेमा के जनक कहे जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये रहे आज के आपके इतिहास या फिर General knowledge किसका भी आप मान लीजिए टॉप थर्टी थ्री क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल थे, ठीक है। और आपके आने वाले एग्जाम्स में भी इनमें से बहुत से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ये पक्की बात है। तो दोस्तों आपको पूरा वीडियो एक दो बार रिवाइज़ कर लेना जिससे कि आपको जो important question है वो आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आपको यदि कैसा लगा वीडियो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपना स्कोर भी जरूर शेयर कर कीजिएगा कि आपका कितना स्कोर हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।